Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको क्रोचेट sleeves बनाना सिखाऊँगी, जो हम Cardigan के लिए sleeves बनाते हैं अलग से, तो वो किस तरीके से बनाते हैं, किस तरीके से हम फंदे बढ़ाते हैं उसमें, और जब हम मुड्डे की कटिंग देते हैं तो किस तरीके से उसका राउंड शेप आता है, तो ये सब मैं आज आपको बताऊँगी। और तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखिए, इसके लिए हमें क्या करना है, पहले हमें अपने आर्म जो हमें हमारी कलाई के हिसाब से हमें राउंड में थोड़ा ढीला रखकर, आपको जितना ढीला चाहिए और थोड़ा सा हमें सिलाई में चाहिए उस हिसाब से आपको स्टिच बनाने हैं। तो हम उस हिसाब से चेन्स बना लेंगे। तो मैंने 50 चेन्स बनाई हैं और मैं ऐसे ही बना रही हूँ अंदाजे से, तो आपको उतनी बना लेनी है। तो जितनी हमारी बना ली उसके बाद हमने चैन टू बनाई, वन और टू, और यहाँ से थ्री स्टिच छोड़ेंगे, वन टू थ्री, और फोर्थ वाले में वन डबल क्रोशिया बनाएँगे और हर एक स्टिच में वन वन डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो पहले मैं बना लेती हूँ इस रो को। तो ये देखिए मैंने फर्स्ट रो बना ली है। और देखिए अब हमें क्या करना है, चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, और इस तरफ पलट लेंगे इस तरफ। और देखिए यहाँ स्टिच नहीं बनाएँगे, यहाँ बनाएँगे, क्योंकि ये हमारा चैन थ्री फर्स्ट वाला स्टिच है। यहाँ बनाएँगे तो स्टिच बढ़ेगा। तो जब हमें स्टिच नहीं बढ़ाना है तो हम यहाँ बनाएँगे। तो हम मिनिमम फोर रोज जो हमारी बिल्कुल कलाई पे आती हैं उनको हम बिना स्टिच बनाए हुए बढ़ाएँगे, बढ़ाए हुए बनाएँगे। तो हम फोर, आपको देख लीजिए आप कितनी लंबी बना रहे हैं, कम से कम यहाँ हम फोर रो तो मिनिमम आएँगी। और उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा और आगे तक बना रहे हैं तो आप फोर फाइव कर सकते हैं। तो हम फोर रोज बना लेंगे जिनमें एक भी स्टिच नहीं बढ़ाएँगे। और हमें ध्यान रखना है जो लास्ट वाली चैन थ्री है उसमें हमें एक वन डबल क्रोशिया जरूर बनाना है। शुरू में ये देखिए यहाँ पे जब हम इस तरफ आएँगे, हमने चैन थ्री है उसमें एक स्टिच जरूर बनाएँगे। मैं एक बार बता दूँगी आपको, पहले लास्ट तक बना लूँ। तो ये देखिए ये हमारे यहाँ दो स्टिच हैं, एक स्टिच ये और एक ये चैन थ्री। तो हमें इन दोनों में स्टिच बनाना है, बस इस चीज का ध्यान रखना है आपको। ये हमारा लास्ट स्टिच और ये जो चैन थ्री के लास्ट वाले चैन में हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। अगर नहीं बनाया तो हमारा एक स्टिच कम होता जाएगा हर रो में।
तो अब जब भी लास्ट में जाएँगे तो हर एक चैन थ्री में एक वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इसी तरीके से मैं दो रो और बना लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने one two three four row बना ली है, इसमें हमने कोई स्टिच नहीं बढ़ाए। अब फिफ्थ वाली रो में हम स्टिच बढ़ाएँगे। तो स्टिच देखिए हमें बहुत इजी से बढ़ाना है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखिए बहुत इजी है। चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, इस तरफ पलट लेंगे। और देखिए हमें जब स्टिच बढ़ाने हैं तो हम यहीं पे एक स्टिच बढ़ा देंगे। एक स्टिच हम शुरू में बढ़ाएँगे, एक स्टिच लास्ट में बढ़ाएँगे। ये यहीं पे देखिए चैन थ्री वाले स्टिच में ही एक स्टिच बना देंगे। तो यहाँ पे हमारा एक स्टिच बढ़ गया। अब फिर हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाएँगे और जो लास्ट वाला स्टिच होगा उसमें हम एक स्टिच बढ़ाएँगे। तो पहले मैं लास्ट तक बना लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि लास्ट में हम किस तरीके से स्टिच बढ़ाएँगे। तो ये देखिए हम दूसरी साइड आ गए हैं और यहाँ पे देखिए हमारे दो स्टिच बचे हैं, चैन थ्री और एक ये लास्ट वाला स्टिच। तो लास्ट वाले स्टिच को तो हम बना लेंगे और ये जो चैन थ्री है इसमें हम टू डबल क्रोशिया बनाएँगे फर्स्ट वाली चैन में, चैन थ्री की फर्स्ट वाली चैन में वन और ये टू। देखिए इस तरीके से अब चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, इस तरह पलट लेंगे। तो हमने इस रो में स्टिच बढ़ा दिया। अब हमें दो रो बनानी है जिनमें स्टिच नहीं बढ़ाना है। तो जब हम स्टिच नहीं बढ़ाएँगे तो हम इस वाले स्टिच में शुरू करेंगे, चैन थ्री बनाएँगे और इस स्टिच में बनाएँगे। जब हमें स्टिच बढ़ाना होगा जिस रो में, उसमें हम इसी में एक स्टिच बना देंगे। तो ये देखिए इसको हम छोड़ेंगे, ये देखिए फर्स्ट चैन थ्री वाला स्टिच है और इसमें बनाएँगे, ठीक है। तो अब दो रो बनाएँगे जिसमें हमें हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाना है और जो थर्ड वाली होगी उसमें हम दोनों तरफ एक एक स्टिच बढ़ाएँगे। तो हमें कोहनी तक की जो आर्म रहेगी उसमें हर थर्ड वाले स्टिच, हर थर्ड वाली रो में स्टिच बढ़ाने हैं। फिर हम थोड़ा इंक्रीज और करेंगे। तो पहले मैं कोहनी तक का हिस्सा बना लेती हूँ, फिर आपको आगे बताऊंगी। तो ये देखिए मैंने बना लिया है, ये मेरा कोहनी से ऊपर तक का हिस्सा है। तो हमारी जो आर्म होती है वो नीचे की तरफ जब हम मुड्ढे घटा के बनाते हैं तो नीचे की तरफ कम होती है और ऊपर की तरफ हम ज़्यादा होती है। तो मेरा जो नीचे का हिस्सा है ये देखिए मैंने अपने स्वेटर के हिसाब से बनाया है, तो आप भी इसी तरीके से बनाएंगे तो आपको सही रहेगा। तो ये जो नीचे वाला हिस्सा आ रहा है मेरा है 18 इंचेस। तो मैंने 11 इंचेस का देखिए ये बना लिया है। इस इनमें मैंने हर थर्ड वाली रो में स्टिच बढ़ाए हैं, दो रो छोड़ी हैं, फिर थर्ड वाले में स्टिच बढ़ाए हैं, जैसे मैंने आपको बताया था वैसे ही बढ़ाए हैं। अब देखिए हम क्या करेंगे, अब हमें करना है हर सेकंड वाली रो में स्टिच बढ़ाएंगे। तो ये मेरी रो है one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six वाली रो है। इसमें मैंने यहाँ पे हमारी ये जो दो रो हम बिना स्टिच बढ़ाए हुए बना रहे थे, वो वाली रो आ रही है। तो अब देखिए, अब हमें क्या करना है? एक स्टिच में हमें रो स्टिच बढ़ाने हैं और एक में नहीं बढ़ाने हैं। नॉर्मल तरीके से बनानी है। तो ये वाली स्टिच हम बढ़ाएँगे इस रो में। चैन थ्री बनाएँगे, वन, टू, थ्री। और इस तरफ़ पलट लेंगे। और देखिए, जस्ट यहीं पे हमें स्टिच बनाना है। ये देखिए, यहीं पे। तो यहाँ पे हम एक स्टिच बनाएँगे और एक स्टिच हमें लास्ट में बढ़ाना है। तो इस रो में मैं स्टिच बढ़ा रही हूँ, फिर अगली रो में स्टिच नहीं बढ़ाऊँगी। फिर उससे अगली रो में तो हर सेकंड वाली रो में हमें स्टिच बढ़ाने हैं। तो जब तक हमारी आर्म की नीचे वाली जो लंबाई है वो पूरी नहीं हो जाती, इतना मैं बनाने के बाद फिर हम इसमें मुड्डे घटाएँगे। तो पहले मैं ये बना लेती हूँ, फिर आपको बताऊँगी मुड्डे किस तरीके से घटेंगे। तो देखिए मैंने इसके बाद जो हमने हर सेकंड थर्ड वाली रो में स्टिच बढ़ाए थे, उसके बाद मैंने हर सेकंड वाली रो में स्टिच बढ़ाने शुरू किए थे। अब देखिए हमारा आर्म जितना हमें चाहिए उतना हो गया है। तो अगर आपकी लंबाई और है तो आप क्या करेंगे, अब स्टिच बढ़ाना बंद कर देंगे। सिर्फ़ हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बढ़ाएँगे तो बाकी की रो हम बिना स्टिच बढ़ाए हुए बनाएँगे। तो देखिए इस क्या करेंगे, चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, इस तरफ़ पलटेंगे और यहाँ से स्टिच बनाएँगे और हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बना के हम इस आर्म को पूरा कर लेंगे। ये हमारा नीचे वाला नाप है, उतना होना चाहिए। जब हम मुड्डे घटाएँगे तो ऊपर की तरफ़ थोड़ा आगे की तरफ़ जाएगा और लंबा होगा आगे का। जो नीचे का है वो हमारा जितना हमें चाहिए उतना बना लेंगे पहले। तो पहले मैं इसको पूरा कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने बना ली है। मैंने इसमें सिर्फ़ थ्री रो ही बनाई है जिनमें मैंने कोई स्टिच बढ़ाया नहीं है। आपको यहाँ पे इस तरीके से ज़्यादा रो नहीं बनानी है, नहीं तो आपका शेप खराब हो जाएगा। आप तीन, दो या तीन रो बना सकते हैं, अगर ज़्यादा बनाएँगे तो आप ये इस तरीके से सीधा होने लगेगा। तो आपको देखिए थोड़ा सा मैं डिटेल में बता देती हूँ। देखिए अगर आप हर थर्ड रो में स्टिच बढ़ा रहे हैं और आपका सही चल रहा है, आपको चाहिए कि नहीं मेरा, आपकी आर्म की जो आपको चौड़ाई चाहिए उतनी उस हिसाब से स्लैंट जा रही है, तो आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हर सेकंड रो में स्टिच घटाएँ, हर सेकंड रो में स्टिच बढ़ाएँ। आपका हर थर्ड रो से आपको जितनी चौड़ाई चाहिए उतनी हो रही है तो आप हर थर्ड रो में ही स्टिच घटाते जाइए और लास्ट तक आपका बन जाएगा। और फिर अगर आप हर सेकंड रो में देखिए आप आगे गए और आपका यहाँ पे आके कम हो रहा है, तो आप चाहें तो हर रो में स्टिच बढ़ा सकते हैं। हर रो में स्टिच बढ़ा के भी आप अपना ये आर्म जितना आपको चाहिए पूरा कर सकते हैं। और आपको थर्ड रो में अगर बढ़ा रहे हैं, जैसे आप इतना बढ़ा दिया, फिर अगर थर्ड हर सेकंड रो में बढ़ा के आपका सही बन रहा है, तो ये लास्ट अगर आपका हर सेकंड रो में बढ़ाने से आपको आर्म सही आ रही है तो आपको ये बिना स्टिच रो बढ़ाने वाली स्टिच ज़रूरी नहीं है कि आप ये वाली रो बनाएँ।
अगर ज़्यादा हो रहा है तभी आप ये दो या तीन रो बनाएँ, नहीं तो आपको हर रो में स्टिच बढ़ाते हुए स्टिच बनाएँगे तो बिल्कुल स्लैंट आएगा ये वाला जो हिस्सा है, बिल्कुल स्लैंट जैसा हमें चाहिए। तो देखिए अब हम स्टिच घटाएँगे, अब हम यहाँ पे आर्म जो मुड्डे हैं वो बनाएँगे। तो देखिए अब मुड्डे किस तरीके से बनेंगे। ये हमने चैन वन बनाया, आप ध्यान से देखिएगा, इस तरफ पलटेंगे, एक स्टिच छोड़ेंगे हम यहाँ वाला, ये वाला हमने छोड़ा, और ये जो सेकंड वाला स्टिच है इसमें हम सिंगल स्टिच बनाएँगे। सॉरी चैन वन बनानी है हमें, चैन वन बना ली हमने, एक स्टिच छोड़ेंगे और एक में सिंगल स्टिच बनाएँगे। अब इसके जो जस्ट पास वाला है उसमें हम बनाएँगे हाफ डबल क्रोशिया, और इसके पास वाला है उसमें बनाएँगे वन डबल क्रोशिया, इस तरीके से। अब हमें वन डबल क्रोशिया बनाना है, लास्ट के थ्री स्टिच में हम इसी तरीके से बनाएँगे। तो पहले मैं इसको लास्ट तक बना लेती हूँ, फिर आपको बताऊँगी कि लास्ट में हमें किस तरीके से बनाना है। तो ये देखिए हम दूसरी तरफ आ गए हैं। अब हमारे पास फोर स्टिच बने बचे हैं, वन टू थ्री और ये चार थ्री एक वन डबल स्टिच। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो फर्स्ट वाला है इसमें बनाएँगे हाफ डबल क्रोशिया, इसके पास वाले में बनाएँगे सिंगल स्टिच, चैन वन बनाएँगे और ये वाला स्टिच हमें छोड़ना है और ये जो चैन थ्री है यहाँ पे हम स्लिप स्टिच बनाएँगे इस तरीके से। अब देखिए इस तरफ पलट लेंगे। अब हमें यहाँ थ्री स्लिप स्टिच बनाने हैं, थ्री, ये हमारा फर्स्ट, ये देखिए ये हमारा स्लिप स्टिच है, यहाँ पे ये देखिए फर्स्ट स्टिच है, इसमें हम स्लिप स्टिच बनाएँगे, ये हमारा फर्स्ट, ये सेकंड वाला, ये हाफ डबल क्रोशिया है और ये वन डबल क्रोशिया है, यहाँ पे एक स्लिप स्टिच बनाएँगे, ये देखिए इस तरीके से। अब बनाएँगे chain three, one two three और यहाँ से एक स्टिच छोड़ देंगे और ये वाला जो स्टिच है इसमें वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। यहाँ से लास्ट तक हर एक स्टिच में वन वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। मैं आपको बता दूँगी कहाँ पे क्या करना है, तो हम लास्ट में जाके फिर मैं आपको बताती हूँ क्या करना है, ठीक है। ये हमारे पास दो हाफ डबल क्रोशिया बचे हुए हैं, तो इस वाले स्टिच को छोड़ देंगे और इसमें हम वन डबल क्रोशिया बनाएँगे, ठीक है। चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, इस तरफ पलटेंगे और देखिए यहाँ से हम एक स्टिच छोड़ेंगे और इसमें वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो ये हमारी घटाने वाली थर्ड रो है। तो इसमें हर एक स्टिच में ये देखिए लास्ट तक, फिर लास्ट में हम एक स्टिच घटाएँगे तो वन डबल क्रोशिया बना लेंगे इसमें लास्ट तक। यहाँ हमने एक स्टिच घटा दिया है।
तो ये देखिए हम सेकंड रो के लास्ट में आ गए हम जी जो हमने थ्री स्टिच कम किए थे, इनको हम छोड़ देंगे। ये स्लिप स्टिच, सिंगल स्टिच और हाफ़ डबल क्रोशिया। और देखिए ये जो तो ये देखिए यहाँ तक मैंने बना लिया है और ये चैन थ्री में हमने स्टिच नहीं बनाया है। ये देखिए चैन थ्री में अगर हम बनाते हैं तो यहाँ होता है, ये हमारा स्टिच है। अब सेवन्थ वाली रो बनाएँगे, चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, इस तरफ़ पलटेंगे और देखिए एक स्टिच छोड़ेंगे और एक में वन डबल क्रोशिया बनाएँगे उससे अगले वाले में और इस रो को हम लास्ट तक बना लेंगे। लास्ट में भी हमें एक स्टिच छोड़ना है, तो पहले मैं इसको लास्ट तक बना लेती हूँ। तो देखिए हम यहाँ पे हमारे पास दो स्टिच बचे हुए हैं। देखिए अब ये जो हम यहाँ घटा रहे हैं इसमें हम चैन थ्री को स्टिच काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। तो हम ये दो स्टिच हैं हमारे, तो देखिए एक स्टिच छोड़ेंगे और इसमें हम वन डबल क्रोशिया बना देंगे। चैन थ्री काउंट नहीं कर रहे हैं हर बार हम। अब देखिए चैन थ्री बनाएँगे हमारी फर्स्ट फर्स्ट सेकंड थर्ड और ये फोर्थ वाली रो बनाएँगे। वन टू थ्री इस तरह पलटेंगे और देखिए यहाँ पे हम इस रो में हमें हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाना है। तो इसमें मैं हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बना लूँगी। लास्ट तक चैन थ्री में हमें स्टिच नहीं बनाना है। तो ये देखिए ये हमारे यहाँ पे अभी भी दो स्टिच हैं, ये चैन थ्री और एक ये चैन थ्री को हम छोड़ेंगे, लेकिन इसमें हमें स्टिच बनाना है, इसको नहीं छोड़ना है। देखिए इस तरीके से तो इस तरफ से जाएँगे तो इस तरफ से चैन थ्री को छोड़ देंगे, इस तरफ आएँगे तो इस तरफ चैन थ्री को छोड़ देंगे हम और और स्टिच को हम काउंट करेंगे। अब वापस से चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, इस तरफ पलटेंगे, एक स्टिच छोड़ेंगे और अगले में वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब हम लास्ट तक हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाएँगे, फिर लास्ट में भी हमें एक स्टिच छोड़ना है। तो पहले मैं बना लेती हूँ। तो ये हमारी one two three four fifth वाली रो है। तो ये देखिए अब हम यहाँ पे भी एक स्टिच छोड़ेंगे। ये हमारे वन टू थ्री है, चैन थ्री हमें बनाना नहीं है, तो हमने एक स्टिच ये छोड़ा और एक इसमें वन डबल क्रोशिया बना दिया। फिर से चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, तो ये हमारी one two one two three four fifth और ये सिक्स रो है। इस तरफ पलटेंगे और देखिए फिर हम हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाएँगे सिक्स वाली रो में। तो इसको मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। तो ये देखिए सेवन्थ रो के लास्ट में हम आ गए। यहाँ हमारे दो स्टिच बचे हैं, ये देखिए चैन थ्री अलग है, ये दो स्टिच बचे हैं, एक स्टिच को छोड़ेंगे और सेकंड वाले में वन डबल क्रोशिया बना देंगे।
अब देखिए एट्थ वाली रो बनाएँगे। एट्थ वाली रो में भी हम स्टिच घटाएँगे तो यहाँ बनाएँगे चैन थ्री थ्री इस तरफ़ पलटेंगे। एक स्टिच छोड़ेंगे और एक में वन डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इसको मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। लास्ट में भी हम एक स्टिच घटाएँगे। ठीक है? तो पहले मैं इतना बना लूँ। तो ये देखिए हम ये एट्थ रो के लास्ट में आ गए हैं। यहाँ हमारे दो स्टिच हैं। हम ये वाला स्टिच छोड़ेंगे। चैन थ्री को हम काउंट नहीं कर रहे हैं और इसमें एक वन डबल क्रोशिया बना लेंगे। अब हम नाइन्थ रो बनाएँगे। चैन थ्री बनाएँगे। वन, टू, थ्री, इस तरफ़ पलट लेंगे। और देखिए ये हमें नाइन्थ और टेंथ रो सेम ऐसे ही बनाएँगे जैसे हमने ये सेवन और एट्थ बनाई थी। तो यहाँ से हम एक स्टिच छोड़ेंगे और इसमें वन डबल क्रोशिया बनाएँगे और यहाँ तक बना लेंगे और इसी तरीके से हम यहाँ पे एक स्टिच छोड़ेंगे और टेंथ वाली रो में भी हम दोनों तरफ़ से एक एक स्टिच छोड़ेंगे और वन डबल क्रोशिया बना के और सब में बना लेंगे। तो पहले मैं ये नाइन और टेंथ बना लेती हूँ, फिर हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ रो बनाएँगे। तो ये देखिए मैंने ये ये नाइन और टेंथ वाली रो में भी हर एक स्टिच में एक एक स्टिच ये देखिए हर रो में हमने यहाँ एट्थ से हर एक रो में एक एक स्टिच घटाया है। तो देखिए आपको जितना आर्म होल चाहिए उतना, अभी मुझे और थोड़ा सा, मैं थोड़ा सा एक दो स्टिच, दो रो और घटाऊँगी। लास्ट में जो दो रो हमें जब, अब देखिए आपको जितने आर्म होल, पहले हम दो रो के बाद स्टिच कम करेंगे, फिर हम एक एक रो के बाद स्टिच कम करेंगे, फिर हम हर एक रो में स्टिच कम करेंगे। तो आप अपने हिसाब से जितना आपको आर्म होल चाहिए उस हिसाब से स्टिच घटाएँगे। तो मैं दो रो में और स्टिच घटाऊँगी, फिर उसके बाद हम जो लास्ट में दो रो बनाएँगे वो मैं अब आपको बताऊँगी वो रो किस तरीके से बनेंगी। स्टिच आपको इसी तरीके से घटाने हैं। तो पहले हम, मैं दो रो और घटा लेती हूँ जिससे इसका शेप बिल्कुल राउंड आएगा। तो मैं दो रो घटाने के बाद फिर आपको लास्ट की दो रो, जो रो वो आपको लास्ट में ही बनानी है, वो बताऊँगी आपको। तो ये देखिए मैंने दोनों तरफ़ से आर्म होल घटा दिए हैं, मैंने थर्टीन रो बनाई है। अब देखिए आप जितना भी आपको बड़ा हो तो आप अपने हिसाब से और ज़्यादा घटा सकते हैं। तो ये यहाँ पे मैं अब जो दो रो हमें बनानी है, जो लास्ट में अब मैं बनाऊँगी, वो सबसे लास्ट में जाके आपको वही दो रो बनानी है। तो इससे इसका आपका परफेक्ट शेप आएगा। तो देखिए हम क्या करेंगे, आप जितना भी घटा लिया आपने सारी, उसके बाद लास्ट में आपको ये दो रो बनानी है। चैन थ्री बनाएँगे, वन टू थ्री, इस तरफ़ पलट लेंगे। एक स्टिच हमने छोड़ देना है, ये वाला हमने छोड़ दिया, ये तो हमारा चैन थ्री वाला ही स्टिच है, इसको हम छोड़ देंगे। अब ये जो दो स्टिच है हम इनको एक साथ बनाएँगे। तो ये देखिए ये छोड़ा हमने और ये वन और ये टू, इसको एक साथ बना देंगे। अब हर एक स्टिच में एक एक स्टिच बनाएँगे और लास्ट में हमें जाके भी इसी तरीके से बनाना है। तो पहले मैं लास्ट तक बना लेती हूँ, फिर आपको बताऊँगी।
तो देखिए हम ये इस रो के लास्ट में आ गए। तो ये हमने यहाँ पे दो स्टिच एक साथ बनाए थे और एक घटाया था। तो ये देखिए, ये हमारे पास फोर स्टिच बचे हैं, वन, टू, थ्री, फोर। तो देखिए अब हम इन दोनों को एक करेंगे। ये वन, ये टू, इसको हमने एक कर दिया और यहाँ से एक स्टिच छोड़ेंगे और इस वाले स्टिच में वन डबल क्रोशिया बना देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम इस तरफ़ पलट लेंगे। ये हमारी लास्ट रो है। तो देखिए पहले हम फ़र्स्ट स्टिच है जो इसमें हम बनाएँगे स्लिप स्टिच। ये हमारे फ़र्स्ट वाला स्टिच है, इसके बाद जो सेकंड वाला है इसमें हम बनाएँगे स्लिप स्टिच। ये देखिए इस तरीके से चैन वन बनाएँगे, एक स्टिच हम छोड़ देंगे, इसके बाद वाले में हम बनाएँगे सिंगल स्टिच। इसके बाद वाले में बनाएँगे हम half double crochet. Half double crochet के लिए हम तीनों में से एक साथ स्टिच निकाल देते हैं, ये हाफ़ डबल क्रोशिया हो गया। अब बनाएँगे वन डबल क्रोशिया। अब यहाँ से हम वन डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर जो लास्ट के स्टिच होंगे उनमें भी हम इसी तरीके से बनाएँगे। तो पहले मैं लास्ट तक बना लेती हूँ। तो ये देखिए हमारे लास्ट के फोर स्टिच बचे हैं। तो ये हमने यहाँ तक डबल क्रोशिया बनाया, इसमें हम बनाएँगे हाफ़ डबल क्रोशिया। ये देखिए इसके बाद में हम बनाएँगे सिंगल स्टिच। सिंगल स्टिच के लिए देखिए हमें धागा लपेटना नहीं होता, एक बार इस तरीके से बनाएँगे और इसमें से इस तरीके से निकाल देंगे। चैन वन बनाएँगे, ये वाला स्टिच हम छोड़ेंगे और यहाँ पे हम स्लिप स्टिच बना देंगे। ये देखिए बन गई हमारी आर्म। ये देखिए इसका शेप राउंड आ रहा है बिल्कुल। मैं आपको अभी दिखाती हूँ पूरा सही से।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए हमने पूरा आर्म होल बना लिया है। तो मुझे थोड़ी ज़्यादा लगी रो, तो फिर मैंने कुछ कम कर दी थी, मैंने टेंथ रो तक ही घटाया है। उसके बाद मैंने लास्ट वाली दो रो बना दी है। तो आपको जितना बड़ा आर्म होल चाहिए जितना आप उस हिसाब से बना सकते हैं। और देखिए अगर आपको यहाँ से इस तरीके से नहीं चाहिए एकदम राउंड, आपको स्लैंट चाहिए तो आप जल्दी जल्दी स्टिच घटा दीजिए। हर रो, हर सेकेंड रो में स्टिच घटा दीजिए शुरू से, तो आपका ये थोड़ा सा राउंड इस तरीके से हो जाएगा। तो लेकिन आपका जब शुरू की और लास्ट की रो अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो आपका जो शेप है आर्म का वो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। और देखिए बिल्कुल अच्छे से हमारी आर्म बनी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिएगा। Thanks for watching.